हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ टेक्नो की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया सस्ते बजट मोबाइल्स जो आपको मिल जाते हैं काफ़ी ज़्यादा कम कीमत में। एक तो है दोस्तों Tecno Spark Go 2020 2020 मॉडल जो पहले लॉन्च हुआ था, लेकिन दोस्तों टेक्नो ने अब एक और लॉन्च कर दिया Tecno Spark Go 2021 मॉडल। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपको 2020 लेना चाहिए या फिर 2021, और इन दोनों के अंदर कितना फ़र्क है, क्या क्या खूबी आपको ज़्यादा मिल जाती है 2021 मॉडल के अंदर, कितना फ़र्क किया गया है। तो दोस्तों वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। बॉक्स पर आपको दोनों के पीछे की तरफ ये सारी स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं, आप पढ़ सकते हैं। बाकी दोस्तों 2020 मॉडल के ऊपर आपको रेट लिखा हुआ मिलता है 8000 का, लेकिन ये आपको मिल जाएगा ऑनलाइन 7000 में। इसका तो रेट है 7000। वहीं दूसरी तरफ Tecno Spark Go 2021 मॉडल के बॉक्स के ऊपर आपको रेट लिखा हुआ मिलता है 8999 का, तो 9000 का रेट है इसके बॉक्स के ऊपर, लेकिन ये आपको मिल जाएगा 7300 में। तो दोनों में सिर्फ 300 रुपये का ही फ़र्क है। बाकी दोस्तों 2020 मॉडल जो था इसके बॉक्स के ऊपर आपको लिखा हुआ मिल जाता है वन टाइम स्क्रीन रिप्लेसमेंट, यानी कि अगर इसकी डिस्प्ले आपकी टूट जाती है तो आप फ्री में बदलवा सकते हैं। ये खूबी इसमें आपको बहुत अच्छी दी गई है 2020 मॉडल के अंदर। चलिए देखते हैं इसके साथ आपको 7000 में क्या क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिलता है मोबाइल, इसके बाद कुछ यूज़र मैनुअल है बॉक्स के अंदर, कवर इसके साथ आपको नहीं दिया गया। ये मिल जाती है वाइट कलर में डेटा केबल, जिसके लेंथ और क्वालिटी दोनों नॉर्मल हैं। बाकी दोस्तों टाइप सी केबल तो इसके साथ आपको नहीं दी गई। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट वन पॉइंट टू एम्पियर का ही। तो ये सिंपल सा छोटा सा चार्जर आपको मिल जाता है। थोड़ा स्लो लगा मुझे, अगर दस वाट का चार्जर होता तो बहुत ज़्यादा बढ़िया रहता। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Tecno Spark Go 2020 के साथ 7000 में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको नॉर्मल ही दिए गए हैं। बाकी कीमत भी इसकी काफ़ी कम है, बस मुझे छोटी सी कमी ये लगी 10 वाट का चार्जर होना चाहिए था। चलिए देखते हैं अगर आप 7300 खर्च करते हैं तो लेटेस्ट मॉडल 2021 मॉडल के साथ आपको क्या क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मोबाइल, इसके बाद यूज़र मैनुअल, कवर इसके साथ भी आपको नहीं दिया गया, दोनों एक जैसे हैं इस चीज़ में, आपको अलग से ही ख़रीदना पड़ेगा मार्केट से। इसके बाद मिल जाती है ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी भी दोनों अच्छी हैं और इसके साथ भी आपको वही केबल दी गई है, USB to micro USB। आखिर में आपको इसके साथ भी वही चार्जर रखा हुआ मिलता है जो मुझे थोड़ा स्लो ही लगा। इसकी कीमत 7300 है, तो इसके साथ अगर कम से कम 10 वाट का चार्जर होता तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता। तो दोस्तों बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको दोनों के साथ एक जैसे ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल दोनों के साथ नहीं मिलती, कवर भी नहीं दिया गया, चार्जर भी दोनों के साथ थोड़े स्लो ही दिए गए हैं। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो फिर भी इस चीज़ में ज़्यादा बढ़िया है पुराना वाला Tecno Spark Go 2020 मॉडल ही, क्योंकि 300 कीमत कम है उसकी और बॉक्स के कंटेंट्स आपको 2021 मॉडल की तरह मिल जाते हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो लेफ्ट साइड पर आप वाइट टाइप का कलर देख सकते हैं स्पार्क गो 2020 का। इसके अंदर आपको वाइट कलर बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। बाकी प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है जिस पर स्क्रैचेस आसानी से आ जाते हैं।
राइट साइड पर आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है 2021 मॉडल के अंदर, जिसमें आपको लाइनिंग्स भी मिल जाती हैं कुछ इस तरीके से। और दोस्तों इस पर स्क्रैचेस भी बहुत कम आते हैं, तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो 2021 मॉडल के अंदर आपको और ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। वैसे लुक वाइज भी इसका डिज़ाइन और ज़्यादा अच्छा है, थोड़ा आपको पैटर्न देखने को मिल जाता है इस तरीके से लाइनिंग्स का, जो काफ़ी अच्छा लगता है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो स्पार्क गो 2020 में आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला 13 मेगापिक्सल का, दूसरा है एआई लेंस, फ्रंट कैमरा है इसका 8 मेगापिक्सल का। कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको रेट के हिसाब से इसके अंदर नॉर्मल मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ Tecno Spark Go 2021 के अंदर आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला 13 मेगापिक्सल का, दूसरा है एआई लेंस, फ्रंट कैमरा है इसका 8 मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको 2020, 2021 दोनों ही मॉडल के अंदर आपको दोस्तों रेट के हिसाब से नॉर्मल ही मिलती है। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो आपको दिक्कत नहीं होगी। बाकी अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है तो आप कम से कम दस हज़ार के बजट में स्मार्टफोन लीजिएगा। फिर भी इन दोनों के कंपैरिजन में 2021 मॉडल ज़्यादा बढ़िया है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों Tecno Spark Go 2021 का डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया, थोड़ा लाइनिंग पैटर्न है जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो दोनों ही के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ एक जैसा मिल जाता है 6.5 इंचेस का, साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है दोनों के अंदर। और दोस्तों दोनों ही में आपको एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है, क्योंकि इस रेंज के अंदर अक्सर सभी के अंदर आपको एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है। फुल एच डी प्लस डिस्प्ले तो साढ़े नौ हज़ार के बजट में मिलती है अक्सर। इसके अलावा दोस्तों बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो इन दोनों मोबाइल्स में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे या फिर नीचे एक शॉर्टकट भी दिया गया है जिससे आप अपना ऐप ड्रॉर एक्सेस कर सकते हैं। यूज़र इंटरफेस दोनों के अंदर आपको नॉर्मल ही मिल जाता है और दोनों में आपको एक जैसा ही मिलता है। अंदर से चलाने में तो दोनों एक जैसे ही लगते हैं, बिल्कुल भी फ़र्क नहीं है। बाकी दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है उसके अंदर क्वालिटी वाइज कौन सा ज़्यादा बढ़िया है, कलर्स ब्राइटनेस किसके ज़्यादा अच्छे हैं, मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके दोनों की। तो दोस्तों डिज़ाइन दोनों में आपको एक जैसे ही मिल जाता है, दोनों सामने से देखने में एक जैसे ही लगते हैं, फ़र्क आपको नहीं मिलता। एजिस बेजल्स भी एक जैसे दिए गए हैं, काफ़ी कम नॉच वाला डिज़ाइन है। लेकिन दोस्तों अगर आप कलर्स नोटिस करेंगे तो 2021 मॉडल की जो डिस्प्ले की क्वालिटी है वो और ज़्यादा बेटर है। इसके डिस्प्ले के अंदर आपको कलर्स ब्राइटनेस और ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं 2020 मॉडल से। तो दोस्तों डिस्प्ले को लेकर इन दोनों में ज़्यादा बढ़िया है Tecno Spark Go 2021 ही, क्योंकि क्वालिटी सबसे इंपॉर्टेंट होती है जो आपको 2021 के अंदर ही ज़्यादा अच्छी दी गई है। इसके अलावा दोस्तों नीचे की तरफ से आप देखेंगे दोनों के अंदर charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। स्पीकर दोनों में आपको बैक पैनल पे दिया गया है नीचे की तरफ, इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। दोस्तों राइट साइड से आप देखेंगे इन दोनों मोबाइल्स को तो आपको वॉल्यूम के बटन्स दिए गए हैं राइट साइड पर, और उसी के ठीक नीचे मिल जाते हैं पावर के बटन्स। बटन्स भी दोनों के अंदर आपको एक जैसे दिए गए हैं। साइड से दोनों का डिज़ाइन कर्व्ड है तो ग्रिप करने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। ऊपर से देखेंगे तो दोस्तों प्लेन डिज़ाइन है। अब सिम की ट्रे इन दोनों मोबाइल्स में आपको साइड में नहीं दी गई, सिम इन दोनों में अंदर की तरफ लगते हैं बैक पैनल हटा के। बैटरी तो फिक्स्ड है, उसमें तो आपको दोस्तों पेज पहले से ही लगे हुए मिल जाते हैं, बैटरी आप नहीं निकाल सकते, लेकिन सिम अंदर की तरफ लगते हैं बैक पैनल हटा के। और दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, इस चीज़ में दोनों अच्छे हैं।
दोनों ही के अंदर आपको दी गई है दो जी बी रैम, बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज और स्टोरेज आपको दोनों के अंदर फ्री मिल जाती है चौबीस जी बी के आसपास। तो रैम और स्टोरेज में भी आपको दोनों एक जैसे ही मिल जाते हैं। दोनों के अंदर आपको फ्री मेमोरी भी लगभग बराबर ही दी गई है। इन दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन मिल जाता है। वैसे लेटेस्ट वर्जन इलेवन होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। रिसेंट ऐप्स की विंडोज़ आप देख सकते हैं प्रॉपर बड़ी मिल जाती है। तो यूज़ इंटरफेस तो इनका काफ़ी अच्छा है, यूज़ करने में काफ़ी बढ़िया लगते हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो बैटरी भी आपको दोनों के अंदर एक जैसी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इन दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर दोनों बढ़िया हैं। एक दिन का बैटरी बैकअप आपको आराम से मिल जाएगा और उससे ज़्यादा ही मिल जाएगा अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें परफॉर्मेंस को लेकर, अब देखिए दोस्तों अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, जैसे आपको गेमिंग वगैरह करनी है या बहुत ज़्यादा मल्टीटास्किंग करनी है, तो इन दोनों के अंदर आपको दिक्कत हो सकती है। लेकिन जैसा आप व्हाट्सएप, यूट्यूब वगैरह यूज़ करते हैं, आपको बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ नहीं है, तो इन दोनों के अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ही हैं। बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ के हिसाब से इन दोनों में आपको दिक्कत हो सकती है। हैंग होने की दिक्कत आपको देखने को मिल सकती है इन दोनों के अंदर हैवी यूज़ में। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इनके अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए रेट में तो बहुत बड़ा फ़र्क नहीं है, सिर्फ तीन सौ का ही फ़र्क है। मैटर ये करता है कि क्वालिटी वाइज आपके लिए सबसे बढ़िया कौन सा रहेगा। तो दोस्तों देखिए अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो डिज़ाइन में वैसे क्वालिटी में ज़्यादा बढ़िया है Tecno Spark Go 2021, आप इसे लीजिएगा। इसी के साथ अगर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए तो ये दोनों में खूबी है, जो अक्सर आपको इस रेंज में देखने को नहीं मिलती, तो आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो भी आप दोनों में से कोई सा ले सकते हैं, दोनों ही काफ़ी बढ़िया हैं। रैम और स्टोरेज भी आपको दोनों में एक जैसी दी गई है। कैमरे की परफॉर्मेंस भी आपको नॉर्मल मिल जाती है और दोस्तों हैवी यूज़ के हिसाब से ये दोनों नॉर्मल ही हैं। तो दोस्तों देखा जाए तो लगभग ये दोनों ही मोबाइल्स एक जैसे हैं, बहुत बड़ा फ़र्क तो आपको नहीं मिलता। लेकिन दोस्तों एक चीज़ का सबसे बड़ा फ़र्क है जो कि है डिस्प्ले। Tecno Spark Go 2021 के अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी दी गई है और वैसे दूसरा फ़र्क ये भी है इसके डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया है। तो अगर आप तीन सौ रुपये ज़्यादा खर्च करते हैं तो थोड़ी सी खूबी आपको दो खूबियाँ ज़्यादा बढ़िया मिल जाती हैं Tecno Spark Go 2021 के अंदर। मैं आपसे यही कहूँगा अगर आपको इन दोनों में से कोई सा लेना है तो आप Tecno Spark Go 2021 खरीदिएगा। डिस्प्ले काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है जो इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। डिज़ाइन में भी ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो क्वालिटी वाइज तो दोस्तों Tecno Spark Go 2021 मॉडल ही ज़्यादा बढ़िया है। लेकिन अगर आपका मोबाइल गिरता ज़्यादा है, डिस्प्ले टूटने के आपके चांसेस ज़्यादा हैं, आप फ़ोन फेंकते बहुत ज़्यादा हैं, अक्सर आपसे गलती से गिर जाता है, तो दोस्तों आप स्पार्क गो 2020 लीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर आपको वन टाइम स्क्रीन रिप्लेसमेंट मिल जाता है, जो खूबी काफ़ी बढ़िया है। अगर आपकी डिस्प्ले टूट जाती है तो आप इसको रिप्लेस करवा सकते हैं फ्री में। ये खूबी इसके अंदर आपको बहुत ही अच्छी दी गई है इतनी कम कीमत में। तो अगर आपका फ़ोन गिरता ज़्यादा है तो आप स्पार्क गो 2020 ले सकते हैं। बाकी क्वालिटी वाइज स्पार्क गो 2021 ही ज़्यादा बढ़िया है इन दोनों में। मुझे दोस्तों स्पार्क गो 2021 ही ज़्यादा पसंद आया क्योंकि डिस्प्ले की क्वालिटी और डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया है, इस वजह से ये अच्छा लगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में काफ़ी सस्ते बजट मोबाइल में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो ये लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
घंटी का निशान दबा के ऑल पे क्लिक कर दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दिएगा इस वीडियो को Whatsapp पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।